हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? I hope बहुत अच्छे होंगे और क्लासेस को एंजॉय करेंगे। आज हम लोग देखने वाले हैं आज़ादी के बाद हमारे सरकार के द्वारा कौन-कौन से काम किए गए हैं और ये प्रश्न आयोग के द्वारा बार-बार पूछे गए हैं। आज हम लोग उनको देखने वाले हैं, साथ ही हम प्रश्नों का डिटेल भी देखेंगे ताकि आगे अगर कोई अन्य क्वेश्चन भी इससे जुड़ा हुआ बने तो आप उसे भी हल कर सके। तो आज की क्लास को बहुत ध्यान से देखिएगा बच्चों। आज हम लोग देखने वाले हैं आज़ादी के बाद महत्वपूर्ण कार्य जो हमारे सरकार के द्वारा किया गया है। आज आपका पहला प्रश्न है, गांधी सागर बांध कौन से नदी पर बनाया गया था? पहला ऑप्शन है माही, दूसरा है चंबल, तीसरा है गंगा और चौथा है सरस्वती। आपको बताना है गांधी सागर बांध कौन से नदी पर बनाया गया था। बहुत ही शानदार प्रश्न है बच्चों, बताइएगा, इसका उत्तर आपको पता होना चाहिए। और ये जो सही है वो है आपका ऑप्शन नंबर दो, चंबल नदी पर बना हुआ, बना हुआ है गांधी सागर बांध, जो कि कहाँ है, किस राज्य में है, ये प्रश्न भी आया है, तो ये याद रखिएगा मध्य प्रदेश राज्य में है। गांधी सागर बांध चंबल नदी पर बनाया गया था। भारत की चंबल नदी पर बने चार प्रमुख बांधों में से ये एक है। जिन चार प्रमुख बांध में आपका जवाहरलाल सागर भी है, प्रताप सागर भी है और कोटा बैराज भी है। ये तीनों बांध आपके राजस्थान में हैं और आपका जो गांधी सागर बांध है ये मध्य प्रदेश के मंदसौर में है। याद रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण है। यह एक चिनाई वाला गुरुत्वीय बांध है। गुरुत्वीय बांध क्या होता है? इसको गुरुत्व या ग्रेविटी डैम कहते हैं। जो पत्थर, कंक्रीट या अन्य भारी सामग्री का बना ऐसा बांध होता है जिसमें बांध की बांध की जल प्रवाह को रोकने की क्षमता केवल बांध में लगी भारी सामग्री से आती है। इन बांधों में पानी का दबाव बांध की दीवारों पर होता है और बांध का विशाल भार उसे पानी के मार्ग में रुकावट बनकर खड़ा रहता है। यानी कि जो कृत्रिम विधि से बनाया गया डैम है जिसमें वो क्षमता होती है कि पानी के बहाव को, पानी के दबाव को रोक सके, उसी को कहते हैं आपका गुरुत्वीय डैम। सात मार्च उन्नीस सौ चौवन को भारत के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने इस बांध का आधारशिला रखा था। याद रखिएगा, चारों बांध एग्जाम में पूछे गए हैं, कौन से नदी और कौन से राज्य में है ये भी पूछे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस भारतीय केंद्र शासित प्रदेश में अमन देवी और मिनिकॉय शामिल है? कौन सा आपका केंद्र शासित प्रदेश है जिसमें अमन देवी और आपका मिनिकॉय शामिल है? याद रखिएगा, ये सारी घटनाएं आज़ादी के बाद है जो भारत सरकार के द्वारा किया गया है। इसीलिए हम लोग आज मल्टीपर्पज़ प्रश्नों को सॉल्व करने वाले हैं जो विभिन्न आयोग के द्वारा पूछे गए हैं। तो पहला है लक्षद्वीप, दूसरा है दमन और दीव, तीसरा है अंडमान निकोबार और चौथा है चंडीगढ़। बताएंगे बच्चों कौन से केंद्र शासित प्रदेश का हिस्सा है मिनिकॉय और अमन देवी द्वीप? और आप सभी को पता है ऑप्शन नंबर जो फर्स्ट है बिल्कुल सही है, लक्षद्वीप का हिस्सा है मिनिकॉय और अमन देवी।
इसमें डिटेल देख लेते हैं। उन्नीस सौ पैंसठ में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने केंद्र शासित प्रदेश की अनुसूचित जनजाति जिसे एसटी कहते हैं, आबादी को कब्जे का अधिकार देने के लिए जो है लकाद्वीप, मिनिकॉय और अमीन देवी द्वीप के भूमि राजस्व और किराएदारी विनिमय में संशोधन में और मतलब जो है अधिकृत किया। यानी कि इन्होंने संशोधन करके वहाँ की जनजातियों को वहाँ का भूमि अधिकार जो है संपत्ति का अधिकार देने का काम किया है। कब? उन्नीस सौ पैंसठ में। याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किस वर्ष किया गया? किस वर्ष राज्यों का पुनर्गठन भाषा के आधार पर किया गया? ए पहला है 1950, बी 1956, सी उन्नीस सौ बावन और डी उन्नीस सौ इक्यावन। बताएंगे बच्चों, बहुत ही शानदार प्रश्न है, याद रखिएगा। भाषाई आधार पर बनने वाला राज्य कौन सा है ये पूछे तो आपका आंध्र प्रदेश हो जाएगा। और भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किस वर्ष कर दिया गया तो उन्नीस सौ छप्पन में कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही है। उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ादी के बाद लोगों के द्वारा कई बार भारत के पुनर्गठन की मांग की गई। इस पुनर्गठन की आवश्यकता आर्थिक, वित्तीय और धार्मिक मुद्दों से आई। इसके बाद उन्नीस सौ तिरपन में राज्य पुनर्गठन आयोग अस्तित्व में आया। आयोग ने उन्नीस सौ पचपन में अपनी आधिकारिक रिपोर्ट प्रस्तुत की और एस फजल अली ने राज्य पुनर्गठन आयोग का नेतृत्व किया। आयोग में एस एन कुंजरू और पणिक्कर नामक दो सदस्य भी शामिल थे। याद रखिएगा, ये तीन सदस्यों का एक कमेटी था। और एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को आंध्र प्रदेश भाषाई आधार पर गठित होने वाला भारत का पहला स्वतंत्र राज्य बन गया। पहला राज्य पूछे तब भी यही है उन्नीस सौ तिरपन, और पहला स्वतंत्र राज्य पूछे तब भी यही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस वर्ष भारत का पाकिस्तान के साथ युद्ध नहीं हुआ? इसमें से कौन सा ईयर है जिस साल हमारा पाकिस्तान के साथ युद्ध नहीं हुआ है? पहला ऑप्शन है उन्नीस सौ सैंतालीस, दूसरा उन्नीस सौ पचास, तीसरा उन्नीस सौ पैंसठ और चौथा है उन्नीस सौ इकहत्तर। बताएंगे बच्चों, बहुत शानदार प्रश्न है और आप सभी को पता है इसका उत्तर, क्योंकि ये बार बार एग्जाम में पूछा गया है और मोस्टली बच्चों को पता भी रहता है। तो उन्नीस सौ पचास में पाकिस्तान का कोई आक्रमण नहीं हुआ है, ये ऑप्शन सही नहीं है। बाकी सैंतालीस, पैंसठ और इकहत्तर में पाकिस्तान के द्वारा भारत पर आक्रमण किया गया है। भारत और पाकिस्तान के बीच उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ पैंसठ और उन्नीस सौ इकहत्तर में युद्ध हुआ। उन्नीस सौ पचास ही एकमात्र वर्ष था जब युद्ध में मतलब जो है, जो युद्ध है वे वे युद्ध में नहीं थे, यानी कि पचास में हम लोग युद्ध में नहीं थे, बाकी सभी वर्ष हैं। उन्नीस सौ सैंतालीस में कश्मीर और जम्मू की स्थिति पर विवाद के परिणाम स्वरूप पहला भारत पाकिस्तान युद्ध छिड़ा था, यानी कि जम्मू कश्मीर भारत में हो गया, पाकिस्तान में। इसमें पाकिस्तान ने जबरन जम्मू कश्मीर में घुसपैठ कर लिया था। इसके प्रथम कश्मीर युद्ध के रूप में जाना जाता है। इस युद्ध के परिणाम स्वरूप भारत को कश्मीर क्षेत्र में महत्वपूर्ण नियंत्रण प्राप्त हो गया, यानी कि फिर कश्मीर क्या हो गया, भारत के क्षेत्र में आ गया। दूसरा युद्ध जो छिड़ा वह उन्नीस सौ पैंसठ में पाकिस्तान के ऑपरेशन जिब्राल्टर के कारण हुआ। ऑपरेशन जिब, जिब्राल्टर जो है ये पाकिस्तानी सेना का एक कोड था जिसके तहत ये भारत पर आक्रमण करके भारत के क्षेत्रों पर नियंत्रण करना चाहते थे, लेकिन इनका ये ऑपरेशन सक्सेसफुल नहीं हुआ, बल्कि इसमें इन्हें बुरी तरह हार मिली, यानी कि इनका ये जो जिब्राल्टर है ये पूरी तरह से फ्लॉप रहा।
अंतिम युद्ध 1971 में हुआ, जो बांग्लादेश मुक्ति युद्ध के परिणाम स्वरूप उत्पन्न हुआ। 1971 का भारत पाकिस्तान युद्ध दुनिया के इतिहास में सबसे छोटे युद्धों में से एक माना जाता है, यानी कि एक छोटा सा युद्ध हुआ जिसके द्वारा बांग्लादेश को मतलब जो है पूर्वी पाकिस्तान से बांग्लादेश में कन्वर्ट कर दिया गया। और ये काम करने में सबसे महत्वपूर्ण जो रोल अदा किया वो हमारे प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने किया था। याद रखिएगा बच्चों, ये तीन युद्ध हुआ है भारत और पाकिस्तान का। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, 1965 के भारत पाकिस्तान युद्ध के दौरान कार्यरत प्रधानमंत्री कौन थे? 1965 में जब भारत पर पाकिस्तान का आक्रमण हुआ उस समय प्रधानमंत्री कौन थे? पहला ऑप्शन जवाहरलाल, सॉरी, ला, मतलब जो है लाल बहादुर शास्त्री, दूसरा जवाहरलाल नेहरू, तीसरा इंदिरा गांधी और चौथा राजीव गांधी। और आप सभी को पता है क्योंकि ये युद्ध तो हम भूल ही नहीं सकते, इस युद्ध ने हमें बहुत बड़ा सबक दिया था। और इस युद्ध में आप सभी को पता है जो बहादुर हैं लाल बहादुर शास्त्री जी, इन्होंने बहुत बहादुरी से काम किया था। लाल बहादुर शास्त्री अगस्त और सितंबर 1965 के बीच हुए भारत पाकिस्तान युद्ध के दौरान सेवारत प्रधानमंत्री थे। उन्होंने उन्नीस और 1965 के बीच प्रधानमंत्री के रूप में कार्य किया। वह विदेश भूमि पर मरने वाले पहले प्रधानमंत्री थे। उन्होंने उन्नीस में मोहम्मद अयूब खान के साथ ताशकंद घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किया था। आप सभी को पता होगा ये हमारे पीएम हैं जिन्होंने 1965 में जब पाकिस्तान ने आक्रमण किया तब इन्होंने पीछे हटने से इनकार कर दिया और पाकिस्तान को मुंह तोड़ जवाब दिया था और हमने काफ़ी हद तक पाकिस्तान के क्षेत्र में अपना अधिकार भी कर लिया था। लेकिन यहाँ पर समस्या ये हुई कि समझौता कराने की बात हो गई संयुक्त राष्ट्र के द्वारा और जिसमें गए थे हमारे प्रधानमंत्री, और ताशकंद में समझौते के समय या समझौते के बाद इनकी जो है मृत्यु हो गई थी, जो कि आज तक पता नहीं चला कि कारण क्या था। कितने भारतीयों ने संविधान सभा का गठन किया? संविधान सभा के गठन में कितने भारतीय शामिल थे बच्चों? पहला ऑप्शन देखिए 100, दूसरा है 200, तीसरा है 300 और चौथा है 400। आपको बताना है कितने भारतीय शामिल थे आपके संविधान सभा के गठन में। और ये उत्तर तो I think आप लोगों ने देख लिया है, तो याद रखेंगे ऑप्शन नंबर थ्री आपका सही है, 300 इसका ऑप्शन सही हो जाएगा। देश के संविधान का मसौदा तैयार करने के लिए भारतीय संविधान सभा को चुना गया था। प्रांतीय सभा ने इसे चुना। 1950 में ब्रिटिश सरकार से भारत की आज़ादी के बाद संविधान सभा के सदस्यों ने देश की पहले संसद के रूप में कार्य किया। संविधान सभा के कुल तीन सौ नवासी सदस्य थे, जिनमें दो सौ बानवे प्रांतों का प्रतिनिधित्व करते थे, तिरानवे रियासतों का प्रतिनिधित्व करते थे और चार कुर्ग, दिल्ली, अजमेर, मारवाड़ और ब्रिटिश बलूचिस्तान के प्रमुख आयुक्त प्रांतों का प्रतिनिधित्व करते थे। याद रखेंगे इतने आपके तीन सौ नवासी सदस्य हैं, जिनमें से दो सौ बानवे प्रांतों के प्रतिनिधि हैं, तिरानवे आपके देसी रियासतों के प्रतिनिधि हैं और चार में आपके कुर्ग, दिल्ली, अजमेर और मारवाड़ और ब्रिटिश बलूचिस्तान के प्रमुख आयुक्तों का प्रतिनिधित्व करते थे।
नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है आपके सामने, सूचीबद्ध विकल्पों में से एक भारत के संविधान में शामिल नहीं है। आपको बताना है ऑप्शन देख करके कौन सा ऑप्शन है जो आपके संविधान में शामिल नहीं है। पहला ऑप्शन है सबसे गरीब और सबसे वंचित भारतीयों के लिए विशेष विशेषाधिकार, क्या ऐसा भारत के संविधान में है प्रावधान? दूसरा हिंदू धर्म को प्राथमिकता, क्या ऐसा प्रावधान है? तीसरा सभी नागरिकों के लिए समान अधिकार, और चौथा सार्वभौम वयस्क मताधिकार को अपनाया जाना। और जो शामिल नहीं है वो आप सभी को पता है, because हम कैसे देश हैं, हम पंथ निरपेक्ष हैं, हम किसी भी धर्म को प्रश्रय नहीं देते, राज्य का कोई धर्म नहीं होगा ये हम बोलते हैं, यानी कि कोई भी धर्म को हम बढ़ावा नहीं देते। संविधान धर्म या जातीयता के आधार पर पक्षपाती नहीं है। देश की अर्थव्यवस्था के विकास को सुनिश्चित करने, नागरिकों के जीवन स्तर को बढ़ाने के लिए अखंड भारत के संविधान का निर्माण किया गया है। याद रखिएगा, यहाँ पे किसी भी धर्म जाति विशेष को प्रश्रय नहीं दिया जाता। भारत ने किस वर्ष अपनी स्वतंत्रता की साठवीं वर्षगांठ मनाई? भारत ने किस वर्ष अपनी स्वतंत्रता की साठवीं वर्षगांठ मनाई? बहुत आसानी से आप लोग निकाल सकते हैं, आज़ादी से लेकर के आप लोग गिनती कर लेंगे तो उत्तर मिल जाएगा। हालांकि उत्तर आप लोग देख चुके हैं बच्चों, ए में है यानी कि 26 जनवरी 2000, दूसरे में है 15 अगस्त 2009, तीसरे में है 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस और चौथे में है 15 अगस्त 2005। तो आप सभी को पता है सैंतालीस से लेकर के अगर आप निकालते हैं सात तक तो आपका साठ वर्ष हो जाएगा और आपका सत्रह में हो गया है आपका सत्तर वर्ष और तेईस के आसपास हमने मनाया इसका पचहत्तरवां वर्षगांठ। तो आपका ऑप्शन नंबर जो थ्री है बिल्कुल सही हो जाएगा, पंद्रह अगस्त दो हज़ार सात को। भारत ने 2007 में ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन से अपनी मुक्ति का साठवां वर्ष मनाया। भारतीय प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने मतलब सिंह थे और उनका कार्यकाल कृषि और औद्योगिक क्षेत्रों में सुधार पर केंद्रित था। उन्नीस सौ सैंतालीस में संविधान प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? उन्नीस सौ सैंतालीस में संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? पहला है लाल बहादुर शास्त्री, दूसरा बी आर अंबेडकर, तीसरा इंदिरा गांधी, चौथा राजीव गांधी। और इसका उत्तर तो मेरे सभी बच्चों को पता है because ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। प्रारूप समिति के अध्यक्ष अंबेडकर जी थे, बी आर अंबेडकर थे बच्चों, आप सभी को पता है। साठ से अधिक देशों के संविधान का अध्ययन करने के बाद बी आर अंबेडकर को संविधान मसौदा समिति का अध्यक्ष बनाया गया, जिसमें अंबेडकर को लेकर के टोटल सात सदस्य थे। समिति की स्थापना अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को की गई थी। संविधान का मसौदा तैयार करने में लगभग तीन साल का समय लगा था। आप सभी को पता होगा दो साल ग्यारह माह अठारह दिन लगे थे। कुल संविधान में बाईस भाग, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियां शामिल थीं। बाद में और भी अनुसूचियों को शामिल कर लिया गया। आप सभी को पता है वर्तमान में आपकी बारह अनुसूचियां हो गई हैं और आपके जो अनुच्छेद हैं उसमें भी सब डिवीज़न कर दिया गया है और पूर्ण संविधान को छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को लागू कर दिया गया था।
नेक्स्ट देखिए, आपको बताना है कौन सी अर्थव्यवस्था का दृष्टिकोण हमने अपने आधार मतलब जो है बनाया है। योजना आयोग ने आर्थिक विकास के लिए कौन से चीज़ को ज़्यादा बेहतर माना कि यानी कि बाजार अर्थव्यवस्था को, सार्वजनिक अर्थव्यवस्था को, या आपकी मिश्रित अर्थव्यवस्था को, या इनमें से मतलब निजी उद्यम को। आपको बताना इसमें से कौन से दृष्टिकोण को योजना आयोग ने अपना आर्थिक आधार दिया था। सभी को पता है कि हमारी सरकार ने कौन से विकास को अपनाया था, तो मिश्रित अर्थव्यवस्था को अपनाया था सरकार ने, जहां निजी और जो सरकारी है सार्वजनिक उपक्रम है दोनों साथ साथ काम कर सके ताकि देश का विकास हो सके। क्योंकि जब देश आज़ाद था, जब देश आज़ाद हुआ तो हमारी स्थिति ऐसी नहीं थी कि हम कोई भी एक नीति को लागू कर सके। मिश्रित अर्थव्यवस्था में सरकार आर्थिक नियोजन को एक उपकरण के रूप में उपयोग करती है। यह सार्वजनिक क्षेत्र के व्यवसायों के लिए आवश्यक है, जिन्हें दिशा निर्देशों के एक सेट का पालन करना होगा और विशिष्ट पूर्व निर्धारित लक्ष्यों को पूरा करना होगा। इस प्रकार निजी क्षेत्र को अपने आप विकसित होने की अनुमति नहीं दी जा सकती। दोनों क्षेत्रों के कार्यक्रम समन्वित और तीव्र आर्थिक विकास प्राप्त करने के लिए डिजाइन किए गए हैं ताकि एक में विकास दूसरे में विकास का पूरक हो, यानी कि निजी और जो सार्वजनिक है दोनों क्षेत्र एक साथ मिलकर के काम करेंगे, एक पूरक के रूप में समन्वित होकर के। ये हमने अपनाया था, इसलिए हमारा जो अर्थव्यवस्था है वो मिश्रित अर्थव्यवस्था है। भारत के पहले विदेश मंत्री कौन थे? भारत के पहले विदेश मंत्री कौन थे? पहला है जवाहरलाल नेहरू, दूसरा ऑप्शन है आपका सरदार पटेल, तीसरा है कृष्णा अय्यर और चौथा है विजय लक्ष्मी पंडित। आपको बताना है भारत के पहले विदेश मंत्री कौन थे। बहुत आसान है बच्चों, आप सभी को पता होगा पहले विदेश मंत्री हमारे जवाहरलाल नेहरू थे। इन्हीं के ऊपर उत्तरदायित्व था कि ये कैसे स्वतंत्र विदेशी नीति का संचालन करे और हमारे देश का विदेश जो मैटर है वो अच्छे से संचालित हो सके। जवाहरलाल नेहरू 27 मई 1964 तक पहले विदेश मंत्री बने। नेहरू ने 17 वर्ष तक इस पद पर कार्य किया और भारत के सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाले विदेश मंत्रियों में से एक हैं, ये याद रखिएगा, या सबसे ज़्यादा समय इन्होंने दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपका, भिलाई इस्पात संयंत्र किस राज्य में है? और ये भी बहुत आसान है आप सभी के लिए। पहला छत्तीसगढ़, दूसरा बिहार, तीसरा उड़ीसा और चौथा है मध्य प्रदेश। बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। द्वितीय पंचवर्षीय योजना के तहत ये आपका संयंत्र स्थापित किया गया था और ये स्थापित किया गया था आपके छत्तीसगढ़ राज्य में। ये देखिए बच्चों किसकी सहायता से स्थापित हुआ है, ध्यान दीजिएगा। भिलाई स्टील इस्पात की स्थापना उन्नीस सौ उनसठ में United Socialist Soviet Republic USSR की मदद से की गई थी। इस्पात संयंत्र छत्तीसगढ़ राज्य के भिलाई में स्थित है। यह स्टील रेल का भारत का पहला और प्रमुख आपूर्तिकर्ता है। भिलाई स्टील प्लांट सरकारी स्वामित्व वाली steel corporation Steel Authority of India Limited की सबसे बड़ी और सबसे लाभदायक उत्पादन सुविधा है।
किस राज्य या सॉरी किस वर्ष संयुक्त प्रांत को उत्तर प्रदेश में बदल दिया गया? कौन से वर्ष संयुक्त प्रांत को उत्तर प्रदेश कह दिया गया, ये बताना है। पहला है 1948, दूसरा 1951, तीसरा 1950 और चौथा है 1947। तो आप सभी को पता होगा कि संयुक्त प्रांत को किस साल से कहा जाने लगा उत्तर प्रदेश, तो ये है आपका 1950। ऑप्शन नंबर सी या थ्री बिल्कुल सही है। 1950 में नए भारतीय संविधान को अपनाने के बाद संयुक्त प्रांत का नाम बदलकर उत्तर प्रदेश कर दिया गया और यह भारत गण गणराज्य का एक घटक राज्य बन गया। इसकी राजधानी लखनऊ है। उत्तर प्रदेश की सीमाएं दिल्ली, छत्तीसगढ़, झारखंड, राजस्थान, मध्य प्रदेश, बिहार, हरियाणा और हिमाचल प्रदेश से लगती हैं। इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं नेपाल से लगती हैं। तो आठ राज्य और एक आपका इंटरनेशनल देश के साथ जो राज्य है यूपी, इसका सीमा लगता है। ये क्वेश्चन भी आया हुआ है। नेक्स्ट देखिए, ऑपरेशन मेघदूत किस कोड का नाम है? ऑपरेशन मेघदूत किस लिए चलाया गया था, कौन से कोड का है? पहला है गोवा और आज जो है आजीदी आजीव द्वीप पर कब्जा करने के लिए, दूसरा है आपका सियाचिन ग्लेशियर पर कब्जा करने के लिए, तीसरा है कारगिल युद्ध में घुसपैठ को पीछे, मतलब जो घुसपैठिए थे उनको पीछे धकेलने के लिए। तो इसका उत्तर तो आप सभी को पता चल चुका है बच्चों, क्या है जो सही हो जाएगा। तो याद रखेंगे <clears throat> यहाँ पर होगा सियाचिन ग्लेशियर पर कब्जा करने के लिए ऑपरेशन मेघदूत चलाया गया था। ऑप्शन नंबर दो सही है। <clears throat> ऑपरेशन मेघदूत भारत के कश्मीर राज्य में सियाचिन ग्लेशियर पर कब्जा करने के लिए भारतीय सशस्त्र बल ऑपरेशन का सैन्य कोड माना जाता है या नाम है। ऑपरेशन मेघदूत तेरह अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र पर शुरू किया गया था। इसके परिणाम स्वरूप भारतीय सशस्त्र बलों को सियाचिन ग्लेशियर पर पूर्ण नियंत्रण प्राप्त हो गया। तो ऑपरेशन मेघदूत याद रखें बच्चों। और किस वर्ष हमने पूरी तरह से सियाचिन पर अधिकार कर लिया था वो भी याद रखिएगा, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी की घटना है ये। उस समय लेफ्टिनेंट गवर्नर जनरल थे प्रेमनाथ हून, इन्होंने ही ऑपरेशन का नेतृत्व संभाला और ऑपरेशन बेहद सफल रहा और पाकिस्तान को पीछे हटना पड़ा क्योंकि उसने सियाचिन ग्लेशियर पर कब्जा करने की सारी उम्मीदों को उसको खो देना पड़ा, छोड़ देना पड़ा। तब से लेकर के हमारा इस पर अधिकार बना हुआ है। आज़ादी के बाद भारत सरकार ने आर्थिक स्थिति में सुधार के लिए कौन सा कदम उठाया था? आपको बताना है कौन से कदम सरकार ने उठाए आज़ादी के बाद ताकि हमारे देश की आर्थिक स्थिति में सुधार हो। पहला ऑप्शन है कृषि, दूसरा है रक्षा, तीसरा है शैक्षणिक और बुनियादी ढांचा सुधार। कोर्ट की सहायता से उत्तर देना है बच्चों। ए में है पहला दूसरा, बी में है पहला दूसरा तीसरा, सी में है दूसरा तीसरा और डी में है कोई नहीं। बिल्कुल शानदार प्रश्न है, कॉमन सेंस का है, आप लोगों ने पढ़ा है हिस्ट्री और आप लोग बहुत आसानी से इसका उत्तर दे सकते हैं। आज़ादी के बाद भारत सरकार ने राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक तीनों क्षेत्र में काम किया और इसमें आपका कृषि, रक्षा, शैक्षणिक और बुनियादी ढांचे, ये तीनों आपके किसमें आ जाएंगे? आपके आ जाएंगे आर्थिक सुधार में। हालांकि जो शैक्षणिक सुधार है ये आपके सामाजिक में भी आएगा, तो दोनों संयुक्त रूप से इसलिए माना जाएगा। आर्थिक सुधार के तहत सरकार ने कृषि क्षेत्र में रक्षा, शैक्षणिक और बुनियादी ढांचे में में ध्यान केंद्रित किया। 1950 के दशक की पंचवर्षीय योजनाओं के दौरान भारत के आर्थिक सुधार अधिक लोकतांत्रिक और समाजवादी थे, जिनमें सार्वजनिक और ग्रामीण क्षेत्रों पर ध्यान केंद्रित किया गया था। तो ये थे बच्चे आज के क्वेश्चंस जो आपके पंद्रह मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, और साथ ही इनके साथ मैंने डिटेल भी बताए जो आप लोगों के लगभग तीस से प्लस प्रश्न के बराबर हो चुके हैं, और आप लोगों को कॉन्सेप्ट क्लियर करने का कोशिश भी किया ताकि ऑपरेशन जिब्राल्टर, ऑपरेशन मेघदूत, चंबल पर स्थित बांध, ऐसे बहुत सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को बताई जहां से क्वेश्चन बार बार पूछे गए हैं। तो ध्यान दीजिएगा। उम्मीद है कि क्लास अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी बच्चा लोग तो क्लास में उपस्थित रहा कीजिए, अच्छी चीज़ें मिल रही हैं आप लोगों को, ज्ञान अर्जित कीजिए, अपने लाइफ में कुछ बेहतर कीजिए और क्लास को शेयर करने का पुण्य भी किया कीजिए आप लोग। आज के लिए इतना ही, thank you.